यतिन भी आपको हर्षदा के साथ स्क्रीन पे नजर आएंगे। और कल सवा चार बजे होनी थी लार्सन एंड टूब्रो की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो ए एम नायक साहब संबोधित करने वाले थे। कुछ हद तक हिंट आप लोगों ने जब कमाई का अड्डा कर रहे थे तो पता चल रहा था किस बात पे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। अब फाइनली वो मर्जर का अनाउंसमेंट आ गया, इफेक्टिव हो गया कल से। कहानी क्या हर्षदा, क्या क्या अपडेट्स हैं?
चौदह तारीख से इफेक्टिव, यानी कि कल की तारीख से दरअसल एल एन टी और इन्फोटेक और mindtree का मर्जर इफेक्टिव है। यहाँ पर Record Date दरअसल 24 November तय की गई है। कम, नई कंपनी का नाम LTI-Mindtree रहेगा, जो आपने अभी अभी देखा। अब ये पांचवी सबसे बड़ी भारतीय कंपनी रह जाए बन जाएगी मार्केट कैपिटलाइजेशन के लिहाज से, जिसका हम जिक्र कल भी करते हुए दिखाई दे रहे थे। आ, कंपनी के लिए अपॉर्चुनिटी क्या है? एनुअल रेवेन्यू करीब three and half billion dollar का आता हुआ दिखाई देगा। क्लाइंट पोर्टफोलियो साढ़े सात सौ से ज्यादा क्लाइंट्स एड्रेस करते हुए दिखाई देंगे। और ऑफ कोर्स ये अब कंपनी साथ, दोनों कंपनियां जो साथ में आई हैं, लार्जली इसका उद्देश्य यही था कि एक ही छतरी में काम कर रही है कंपनी, तो एक, एक साथ मिलकर दरअसल लार्जर क्लाइंट्स को चेज करते हुए दिखाई देंगे। तो बड़ी डील्स में अब LTI-Mindtree ज्यादा एक्टिव होता हुआ दिखाई देगा और वो इनफैक्ट एक इंटरेस्टिंग चीज होगी देखने के लिए कि कैसे टक्कर देते हैं बड़ी डील्स में बाकी की चार दिग्गज कंपनियों को।
ओके, ठीक है, तो टेक महिंद्रा से ऊपर इनका मार्केट कैप हो जाएगा, कंबाइंड मार्केट कैप। आशीष, कल हमने एक बहुत interesting ahead of the curve किया था कि क्या LTI-Mindtree Nifty में इंक्लूड होगा, तो वो एक आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने भी एक नोट लिखा था उसके ऊपर जो यतिन ने कवर किया था, उसको काउंटर आज कर रहे हैं एक जो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग नोट आया है जो पहले एडलवाइस ऑल्टरनेट रिसर्च जिसका नाम, हाँ, नोमुरा की तरफ से, तो अब वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होगा।
नोमुरा की तरफ से, हाँ।
तो यतिन के पास चलते हैं और जरा देखते हैं कि दोनों के क्या आर्ग्यूमेंट्स हैं। यतिन बताइए।
आ, तो देखिए गुड मॉर्निंग। सबसे पहले देखिए ये जो mindtree और एलटीआई का मर्जर यस्टरडे जो है वो ऑफिशियल हो गया। अब LTI-Mindtree के नाम से कंपनी जानी जाएगी। इसके अंदर आ, कुल मिलाकर डेढ़ लाख करोड़ का आज की तारीख में मार्केट कैप आपको दिखाई पड़ रहा है। आ, जो ब्रोकरेजेस हैं उनको लगता है एक पक्ष को कि शायद ये निफ्टी के इंक्लूजन के लिए कंसिडर किया जाएगा, दूसरे पक्ष को लगता है शायद नहीं होगा। देखिए डिफरेंस कहाँ है। सबसे पहले अगर हम मार्च रिव्यू की बात करें तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का कहना है कि शायद यहाँ कंसिडर कर सकते हैं एक्सचेंजेस इंक्लूजन के लिए, लेकिन नुवामा रिसर्च का मानना है कि शायद ये निफ्टी का हिस्सा इस रिव्यू में नहीं आ, आ, जो है किया जाएगा। क्यों नहीं किया जाएगा? क्योंकि आईसीआईसीआई आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज को लगता है कि दोनों कंबाइंड एंटिटीज को कंसिडर किया जाएगा फ्री फ्लोट फैक्टर को तय करने के लिए। ऑब्वियसली एनएसई की जो रूल्स हैं, जो बदलाव उन्होंने प्रस्ताव में रखे हैं, वो अभी पब्लिक कमेंट्स में है, तो एनएसई ने अभी कोई रूल फाइनलाइज नहीं किया है, हालांकि वो कर सकते हैं। तो ये एक प्रोबेबिलिटी बनी हुई है क्योंकि इसके अंदर जो है एक्सचेंज का भी काफ़ी डिस्क्रिशन रहता है। तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज को लगता है कि जो फ्री फ्लोट फैक्टर है शायद वो डेढ़ गुना ज़्यादा है सबसे छोटे फ्री फ्लोट कंपनी जो कि बीपीसीएल है, उसका करीब करीब तीस हज़ार करोड़ का फ्री फ्लोट फैक्टर है। तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज को लगता है कि कंसिडर जब करेगा एक्सचेंज तब दोनों एंटिटीज को कंबाइन करके करेगा। हालांकि नुवामा का मानना है कि एलटीआई, केवल एलटीआई को, क्योंकि वो टारगेट कंपनी है, फाइनल कंपनी है जिसके अंदर mindtree मर्ज हो रही है, तो केवल एलटीआई को कंसिडर किया जाएगा इंडेक्स कॉन्स्टिट्यूशन के लिए। और अगर सिर्फ एलटीआई का मार्केट कैप देखें तो फ्री फ्लोट क्राइटेरिया नहीं मैच करेगा वो बीपीसीएल के हिसाब से। हालांकि जैसे कि मैंने पहले कहा कि मर्जर के बाद फ्री फ्लोट बढ़ेगा, तो ये मार्च रिव्यू के अंदर कंसिडर हो सकता है। लेकिन अगर हम सितंबर का पिक्चर देखें तो शायद जो अगला रिव्यू है, यानी जो मार्च का रिव्यू इसको छोड़ दें तो अगले रिव्यू में शायद ये ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट करेगा। लेकिन नुवामा का मानना यह है कि लाइन में पहले टाटा पावर और पिडिलाइट खड़े हुए हैं, तो अगर सितंबर में भी अगर आप रिव्यू देख लें और पिडिलाइट और टाटा पावर में एक बड़ी रैली आती है तो शायद ये एकदम टच एंड गो सिनेरियो हो सकता है। तो दो ब्रोकरेजेस का डिफरेंट व्यू है, एक सिंगल लाइन ऑफ कंटेंशन या सिंगल लाइन जहां डिफर कर रहे हैं वो है कंबाइंड मार्केट कैप और स्टैंड अलोन मार्केट कैप।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।